Hello friends, welcome back to spine medicos. आज हम टॉपिक coenzyme और इससे रिलेटेड कुछ टर्म्स को समझेंगे। तो बेसिकली कोएंजाइम्स की रिक्वायरमेंट होती है मोस्टली enzymes को केमिकल रिएक्शन कंप्लीट करने के लिए। तो सबसे पहले इसकी डेफिनेशन से स्टार्ट करते हैं। Coenzymes are the non protein organic low molecular weight and dialysable substance associated with enzyme function. तो coenzymes नॉन प्रोटीन नेचर के होते हैं और ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल हैं। इनका मॉलिक्यूलर वेट लो होता है और ये डायलाइजेबल होते हैं। डायलाइजेबल मतलब ये सेपरेट आउट हो सकते हैं एक बार फंक्शन परफॉर्म करने के बाद। ये कुछ एग्जाम्पल्स गिवन है कोएंजाइम्स के जो एंजाइम के साथ मिलकर रिएक्शन को कंप्लीट करते हैं। अब कोएंजाइम्स के ओरिजिन की बात करें कि ये कहाँ से प्रोड्यूस होते हैं, तो मोस्टली कोएंजाइम्स विटामिन से डेराइव होकर बनते हैं, स्पेसिफिकली विटामिन बी कॉम्प्लेक्स से।
और कुछ coenzyme नॉन विटामिन सोर्स से भी प्रोड्यूस होते हैं।
इसे एग्जाम्पल से समझते हैं, जैसे टीपीपी जिसकी फुल फॉर्म है थायमीन पायरोफॉस्फेट, जो विटामिन बी वन, किससे? विटामिन बी वन थायमीन से डेराइव होके बना है। और nicotinamide adenine dinucleotide vitamin B three niacin से डेराइव होके बना है। इसी तरह flavin adenine dinucleotide vitamin B two से डेराइव होके बना है, जो कि है राइबोफ्लेविन। और यहाँ पर ये यूडीपी नॉन विटामिन coenzyme का एग्जाम्पल है, इसकी फुल फॉर्म है यूरिडिन डाइफॉस्फेट और ये ग्लाइकोजन सिंथेसिस में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। ओके, तो अब coenzyme के पर्पस को समझते हैं कि enzymes को कोएंजाइम्स की रिक्वायरमेंट क्यों होती है। तो समझते हैं। Coenzymes participate in various reactions involving transfer of atoms और groups like hydrogen, aldehyde, CO2 etcetera. तो कोएंजाइम्स एंजाइम के साथ वेरियस रिएक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं और उनमें पार्टिसिपेट करके वो एक मॉलिक्यूल से दूसरे मॉलिक्यूल में एटम या ग्रुप का ट्रांसफर करते हैं। एग्जाम्पल के लिए हाइड्रोजन का ट्रांसफर करना या एल्डिहाइड ग्रुप का ट्रांसफर करना। इस चीज को हम इस रिएक्शन से समझते हैं। इस रिएक्शन में लैक्टिक एसिड पायरुविक एसिड में कन्वर्ट हो रहा है और इसकी कन्वर्जन कौन सा एंजाइम करवा रहा है? लैक्टेट डिहाइड्रोजिनेज एंजाइम। लेकिन इस एंजाइम को एक coenzyme निकोटिनामाइड एडिनाइन डाइन्यूक्लियोटाइड, जिसे शॉर्ट में एनएडी मॉलिक्यूल भी कहते हैं, इसकी रिक्वायरमेंट होती है। ये coenzyme लैक्टेट डिहाइड्रोजिनेज एंजाइम की प्रेजेंस में लैक्टिक एसिड को पायरुविक एसिड में कन्वर्ट कर देता है और इस कन्वर्जन में लैक्टिक एसिड का एक हाइड्रोजन एटम रिमूव हो जाता है, जो कि आप पायरुविक एसिड के फॉर्मूला में, स्ट्रक्चरल फॉर्मूला में आसानी से देख सकते हैं। और एनएडी कन्वर्ट हो जाता है एनएडीएच मॉलिक्यूल में। ओके, ओके, तो अब हम coenzyme, prosthetic group और एक्टिवेटर, ये तीनों सिमिलर वर्ड है लेकिन इसमें कुछ डिफरेंस है, उस, इसी डिफरेंस को हम समझेंगे। इसको समझने से पहले हम एक चीज समझ लेते हैं कि जो भी एंजाइम होता है उसको एक cofactor की रिक्वायरमेंट होती है एंजाइम का फंक्शन परफॉर्म करने के लिए, और जिस एंजाइम के साथ वो cofactor बाइंड हो जाता है उसे holoenzyme कहते हैं। और एंजाइम का जो प्रोटीन पार्ट है उसे apoenzyme कहते हैं, जो कि नॉन फंक्शनल है बिना cofactor के, जो एक नॉन प्रोटीन पार्ट है। ये नॉन प्रोटीन पार्ट cofactor और प्रोटीन पार्ट apoenzyme, ये दोनों आपस में मिलकर फंक्शन परफॉर्म करते हैं और एक holoenzyme बना लेते हैं, जिससे केमिकल रिएक्शन परफॉर्म हो पाती है। इन टर्मिनोलॉजीज को आसानी से समझने के लिए आप इस एग्जांपल को देख सकते हैं कि ये डीएनए पॉलीमरेज जो cofactor मैग्नीशियम आयन पर डिपेंडेंट है केमिकल रिएक्शन को करने के लिए। अब विदाउट मैग्नीशियम आयन जो कि एक cofactor है, ये डीएनए पॉलीमरेज कहलाएगा apoenzyme, जो कि एक प्योर प्रोटीन पार्ट है। लेकिन जब इस डीएनए पॉलीमरेज के साथ ये मैग्नीशियम आयन अटैच हो जाएगा तब ये कहलाएगा holoenzyme, जो कि एक फंक्शनल एंजाइम है और ये रिएक्शन परफॉर्म कर सकते हैं। ओके, तो अब आप समझ गए होंगे कि holoenzyme और apoenzyme एक्चुअल में है क्या। अब अगर cofactor की बात करें तो ये ऑर्गेनिक भी हो सकता है और इनऑर्गेनिक भी हो सकता है। पहले ऑर्गेनिक cofactor की बात करते हैं तो coenzyme और prosthetic group ये दोनों ही ऑर्गेनिक cofactor हैं, बस इनमें थोड़ा सा डिफरेंस है। Coenzyme की बात करें, जब ये रिएक्शन परफॉर्म हो जाती है, कोई भी केमिकल रिएक्शन परफॉर्म हो जाती है, तो एक coenzyme रिलीज हो जाते हैं एंजाइम के साथ रिएक्शन परफॉर्म होने के बाद। लेकिन prosthetic group रिएक्शन परफॉर्म होने के बाद भी टाइटली बाउंड रहते हैं एंजाइम के साथ। तो ये डिफरेंस है coenzyme और prosthetic group में। और इनऑर्गेनिक cofactor क्या होते हैं, तो ये बेसिकली एक्टिवेटर्स होते हैं, जैसे मेटल आयंस होते हैं, मैग्नीशियम आयन, यहाँ पर इस एग्जांपल से भी आप समझ सकते हैं। इन एक्टिवेटर्स की सिर्फ रिक्वायरमेंट होती है एंजाइमेटिक रिएक्शन में एक्टिविटी के लिए। ओके, तो ये की डिफरेंस है इन तीनों टर्मिनोलॉजीज में। तो आज के video lecture में इतना ही। अगर आपको टॉपिक समझ में आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।